हे गाइस, तो स्वागत है आप सभी का मेरी इस वीडियो ट्यूटोरियल में। तो आज की इस वीडियो में गाइस हम सब जो कन्फिगर करने वाले हैं वो है हमारी इन्वेंट्री सिस्टम, जो कि थोड़ा सा हम वर्किंग बनाने वाले हैं। तो गाइस मैंने आपसे कहा था कि मैं स्क्रॉल बार आपको बनाना सिखाऊंगा, बट मैं थोड़ा एक्सपेरिमेंट कर रहा था और मैं स्क्रॉल बार ऑलरेडी बना चुका हूँ। तो मैं आपको दिखाता हूँ मैंने ये कैसे बनाई। तो सबसे पहले तो मैं यहाँ गया, UI के अंदर जाके मैंने एक स्क्रॉल बार जो है वो यहाँ पर मैंने <clears throat> implement कर ली और उसको मैंने इन्वेंट्री के अंदर डाल दिया। अब जो इन्वेंट्री स्लॉट्स पेरेंट है उसके ऊपर मैंने एक नया ऑप्शन इम्प्लीमेंट कर दिया जो कि था स्क्रॉल रेक्ट, ठीक है। और उसके अंदर जो कंटेंट है वो मैंने यही वाला रेक्ट ट्रांसफॉर्म लेकर और स्क्रॉल रेक्ट के अंदर डाल दिया। अब जो गाइज स्क्रॉल सेंसिटिविटी थी वो मैंने 5 कर दी और जो उसका स्क्रॉल बार था वर्टिकल स्क्रॉल बार, वो मैंने अपना ये वाला स्क्रॉल बार इसमें डाल दिया। और बस उसके बाद मैं स्क्रॉल बार में गया और मैंने क्लिक कर दिया, विजुअलाइज पे टैप कर दिया। पहले ये अनटिक होता है स्टार्टिंग में, तो आप विजुअलाइज पे एक बार टैप कर देंगे। ये सारी चीज़ें करने के बाद तो आपका स्क्रॉल बार वर्किंग हो जाएगा। मैं आपको दिखाता हूँ ये किस तरह का है, वर्किंग कैसा है ये दिखाता हूँ आपको। तो अब अगर मैं कर्सर अनलॉक करूँ तो आप देख सकते हैं किस तरह से वर्क करता है। I know कि ये थोड़ा अच्छा नहीं लग रहा, बट हम इस चीज़ को अच्छे से कॉन्फ़िगर करेंगे, आप बिल्कुल चिंता मत करिए, ठीक है। फ़िलहाल मैं आगे बढ़ूँगा और अपना इन्वेंट्री सिस्टम फर्दर क्रिएट करूँगा, because मेरे पास यार मतलब इन सब चीज़ों के लिए फ़िलहाल टाइम नहीं है। मैं आगे क्रिएट करूँगा अब इन्वेंट्री सिस्टम। तो सबसे पहले अब आगे इन्वेंट्री सिस्टम क्रिएट करने के लिए एक छोटा सा जो हमारे पास एरर था उसको मैं फिक्स करना चाहता हूँ। गाइज़ आप में से जिन जिनको एडवांस कोडिंग आती है यूनिटी की, उनको तो शायद ये बात पहले से पता ही होगी कि जो हमारा डेलीगेट होता है उसके अंदर अगर कोई फंक्शन नहीं होता और फिर भी वो कॉल होता है तो वो एरर दिखाता है कि इसके अंदर कोई फंक्शन नहीं है, तो हम किस चीज़ को कॉल करें। तो इस चीज़ को फिक्स करने के लिए आप क्या करिए, यहाँ पे चले जाइए, यहाँ पे आप लिखिए इफ़, एक if statement लगाइए, get on UI change is not equals to null, यानी कि एटलीस्ट उसमें एक फंक्शन तो है ही, तब आपको क्या करना है, इसको कॉल कर देना है, सॉरी ये इसको कॉल कर देना है तब आपको, ठीक है। इस स्टेटमेंट को मैं कॉपी कर लेता हूँ because इसको हमें एक और जगह पे कॉल करना है यहाँ पे, ठीक है। ये पेस्ट कर दिया मैंने एंड बस अब आपका डेलीगेट कोई एरर रिटर्न नहीं करेगा, ठीक है। तो भाई ये चीज़ तो फिक्स हो गई। तो अब हमें क्या चाहिए कि जो हमारी, हम कोई अगर चीज़ उठाएं तो वह हमारी इन्वेंट्री में आ जाए, यहाँ पे कोई एक आइटम स्लॉट में आ जाए, पहले आइटम स्लॉट में आ जाए। तो मैं सबसे पहले क्या करूँगा, मैं कैनवस के अंदर जाऊँगा और उस पर एक नया कंपोनेंट ऐड करूँगा, या फिर कह लीजिए मैं इन्वेंट्री की जो कोडिंग है हमारी कहाँ पे, स्क्रिप्ट्स के अंदर, आइटम्स की स्क्रिप्ट्स के अंदर, आइटम स्क्रिप्ट्स के अंदर मैंने इन्वेंट्री की भी स्क्रिप्ट्स रखी हैं। तो इसके अंदर मैं एक नई स्क्रिप्ट वो क्रिएट करूँगा C# की, और इसका मैं नाम दूंगा इन्वेंट्री UI। Inventory UI नाम की एक स्क्रिप्ट मैंने दे दी। अब मैं अगर डबल क्लिक करूं to open it up in Visual Studio, ये इसको विजुअल स्टूडियो में ओपन कर देगा। और मैं पहले तो इसका ये क्लियर कर लेता हूँ, मेरे को ये बिल्कुल साफ़ सुथरी स्क्रिप्ट पसंद है। सबसे पहले तो हम इन्वेंट्री को टॉगल करेंगे, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, एक पब्लिक गेम ऑब्जेक्ट क्रिएट करूँगा, पब्लिक गेम ऑब्जेक्ट, और ये मैं देता हूँ इन्वेंट्री। आपको एक सेकेंड, इन्वेंट्री एक क्लास का नाम भी है, बट हम यहाँ पे इन्वेंट्री यूज़ कर सकते हैं। तो अगर मैं अब यहाँ जाऊँ और लिखूँ if input dot get, और इस बार मैं लिखूँगा बटन डाउन। आपने देखा होगा कि कुछ लोग यूज़ करते हैं की डाउन ताकि हम कोई की वो ले सकें, बट मैं यहाँ पे यूज़ करना चाहता हूँ बटन डाउन, ठीक है। अच्छा एक सेकेंड रुक जाइए, एक चीज़ मैं भूल गया। हम पहले यहाँ पे जाएंगे वॉइड और एक अपडेट मेथड क्रिएट करेंगे। अपडेट के अंदर हम इस चीज़ को चेक करेंगे कौन सा बटन है वो। यहाँ पे मैं एक बटन डिफाइन करने जा रहा हूँ फॉर the inventory, and अगर हम ये प्रेस करते हैं तब आपको क्या करना होगा, इन्वेंट्री डॉट सेट एक्टिव, और यहाँ पे हम जाएंगे। आप इन्वेंट्री यूआई स्क्रिप्ट आपके बहुत काम आने वाली है, तो पेशेंट रहिए इस चीज़ के लिए भी। अब मैं इन्वेंट्री कैनवस पे जाऊंगा और अपने इन्वेंट्री यूआई को ड्रैग कर दूंगा कैनवस के ऊपर। अब यहाँ पे से एक इन्वेंट्री नाम का गेम ऑब्जेक्ट चाहिए जो कि मैं उठाता हूँ और डाल देता हूँ। बाय डिफ़ॉल्ट हमने उस बूलियन की वैल्यू फॉल्स रखी है, तो इसको भी मुझे बाय डिफ़ॉल्ट बंद रखना होगा। अगर मैं प्ले करूँ गेम को तो आप इस चीज़ को नोटिस करेंगे, अरे मेरा कर्सर कहाँ गायब हो गया, ये एक्चुअली मेरा कर्सर पता नहीं कहाँ गायब हो गया है, एक बार चेक कर लेते हैं। क्रॉस हेयर ये डिसेबल क्यों हो गया, मैंने इसमें इन्वेंट्री डाला है तो <clears throat> देख लेते हैं। मैंने शायद गलती से कभी डिसेबल कर दिया हो, बट इसमें तो अनेबल दिखा रहा है क्रॉस हेयर को, बट यहाँ पर अच्छा मैंने कैनवस को ही डिसेबल किया हुआ था, तो कैनवस को पहले तो अनेबल कर लेते हैं। तो ठीक है, अनेबल हो गया हमारा कैनवस। तो हमारा जो इन्वेंट्री है उसको डिसेबल कर लेंगे, कैनवस हमारा अनेबल रहेगा, ठीक है, क्योंकि कैनवस के बिना हम कुछ भी नहीं कर सकते लिटरली। यहाँ पर अच्छा ये कह रहा है argument exception input button inventory is not setup. अच्छा ये बहुत अच्छा याद दिलाया यूनिटी ने मेरे को कि जो इन्वेंट्री बटन है वो मैंने सेटअप नहीं किया। तो आप जाइए एडिट, प्रोजेक्ट सेटिंग्स, इनपुट, और ये एक्सेस जो दिखा रहा है उसमें साइज़ जो दिखाएगा, एक सेकंड इसको बड़ा कर लेते हैं। जो हमारा साइज़ है वो 18 दिखा रहा है, उसको मैं 19 कर लेता हूँ। तो ये जो नीचे वाला बटन है उसको ये और वो दे देगा। तो कैंसिल बटन है एक तो हमारे पास, ठीक है। तो इस वाले को मैं चेंज करके कर देता हूँ इन्वेंट्री, और जो एस्केप बटन है उसकी जगह मैं यहाँ पे यूज़ करता हूँ इन्वेंट्री के लिए टैब, या टैब नहीं आई यूज़ करते हैं हम यहाँ पे। एंड ठीक है, आई यूज़ करेंगे। की और माउस बटन आप देख सकते हैं ये है। और बस आप देखेंगे कि आपके पास एक कैंसिल भी है जिसमें एस्केप काम कर रहा होगा। तो बस आपको ये चीज़ करके सेव कर देना है सीन को और प्ले कर देना है गेम को। अब तो आपकी वो वाला एरर नहीं आएगा जो पहले आ रहा था, आप देख सकते हैं। अगर मैं आई प्रेस करूँ तो इन्वेंट्री ओपन हो जाती है। कर्सर I think मेरी अभी तक अनलॉक नहीं हुई है, कर्सर को हम देखते हैं क्यों नहीं हुई है अनलॉक। तो गाइज़ आपको अब क्या करना है, आपको इन्वेंट्री डॉट सेट एक्टिव में जाना है और यहाँ पे जाके आपको लिखना है इन्वेंट्री डॉट एक्टिव सेल्फ, यानी कि अगर वो एक्टिव, उसका जो भी है वो एक्टिव है नहीं उसको गेट कर लो और उसके रिवर्स स्टेट को कर दो, यानी कि अगर वो एक्टिव है तो उसको डीएक्टिवेट कर दो, डीएक्टिवेट है तो उसको एक्टिव कर दो। ये चीज़ आपको करनी है। पहले मैंने ये चीज़ जानबूझ के बनाई ताकि एटलीस्ट हम इन्वेंट्री को टॉगल तो कर सकें। अपने FPS controller पे और उसकी जो स्क्रिप्ट है उसको ओपन कर लीजिए आप, और इसके अंदर जब आप जाएंगे तो आपको ढूंढना है माउस लुक स्क्रिप्ट के बारे में, ठीक है। I think mouse look script नीचे होगी, ठीक है ना। ये चीज़ आप देख पाएंगे। गेट इनपुट है, यहाँ पे आपको अपडेट कैमरा पोजीशन एंड बहुत कुछ देखने के लिए मिलता है। जो बटन होते हैं mouse look dot update cursor lock, हाँ ये होगा if cursor lock cursor, यानी कि कर्सर लॉक है तो ये देख सकते हैं इनपुट डॉट गेट की डाउन से ये होता है और इससे कर्सर डॉट is lock को ट्रू कर रहा है। तो मैं इस चीज़ को चेंज कर देता हूँ कि जब मैं बटन को छोड़ रहा हूँ तो कर्सर को दोबारा लॉक कर रहा है। तो मैं ये नहीं चाहता, मैं चाहता हूँ कि जो मेरी कर्सर है वो दोबारा लॉक हो जाए 2 से, I think नहीं 2 से नहीं, मेरी जो कर्सर है वो अनलॉक हो जाए कंट्रोल से। तो एक बार मैं देखता हूँ key code dot control control left control of course, और ये बटन की जगह मैं इसको की कर देता हूँ बस। अब आपको गेट माउस नहीं चाहिए मेरे को, गेट की अप, तब आपको ये कर देना है बस। और आपको बस अब ये जो एरर है आपका फिक्स हो जाएगा, ठीक है। प्ले करके देख लेते हैं, कुछ और सेलेक्ट कर लेते हैं, इन्वेंट्री सेलेक्ट कर लेते हैं और प्ले करके देख लेते हैं। थोड़ा वेट कीजिए, ये देख सकते हैं आप। अब अगर मैं आई प्रेस करता हूँ तो यार ये तो अभी भी काम नहीं कर रहा।
या आप एटलीस्ट वो गायब नहीं हो रही कर्सर, बट अनलॉक भी नहीं हो रही। बट मैं चाहता हूँ जैसे ही मैं इन्वेंट्री ओपन करूँ वो अनलॉक हो जाए। ये क्या कर रहा है, कर्सर मोड डॉट लॉक्ड कर रहा है, एस्केप बटन प्रेस हो रहा है तो एम कर्सर लॉक। तो मैं यहाँ करूँगा, यहाँ पे लिखूँगा एंड, या फिर और भी लिख सकते हैं हम यहाँ पे इनपुट डॉट गेट की अप अगर हम यहाँ पे यूज़ करें, और उसके बाद हम कहें की कोड डॉट आई, जो कि हमारा इन्वेंट्री का बटन है, तब भी आपको वही करना है जो आपने पहले किया था। तो ये चीज़ I think work करेगी। एंड अगली वीडियो में I think हम कंट्रोल प्रेस करके अपने कर्सर को फिर से गायब कर सकते हैं। अगर मैं आपको दिखाऊं तो आई प्रेस करता हूं तो ये कर्सर अनलॉक हो गई, अभी भी अनलॉक है, पर अगर मैंने कंट्रोल प्रेस कर दिया तो कर्सर फिर से गायब हो गई। तो कंट्रोल जो है वो कर्सर को गायब करने के लिए हम इस्तेमाल करा करेंगे। अब मैंने यहाँ आई उठाया पर इसमें नहीं आया। तो अगली वीडियो में गाइस हम इसी चीज़ को इम्प्लीमेंट करेंगे। अपने अपनी इन्वेंट्री तो कंप्लीट कर दी, काफ़ी लंबी वीडियो थी। Thank you so much for watching.